नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का career india education में। आज जैसे कि 5 जून हो चुका है और सेकंड SHIFT के जितने भी क्वेश्चन हैं दोस्तों वो आ चुके हैं। तो चलिए अपन इसके एग्जाम का एनालिसिस करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न इसमें पूछे गए हैं। दोस्तों जिन लोगों को पीडीएफ प्राप्त करना हो वो लोग टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल ना भूलें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आप लोग उस पर जरूर जुड़ जाएं। जैसे ही क्लास समाप्त होती है पीडीएफ उसमें अपलोड कर दिया जाता है, आप लोग उसमें जाकर डाउनलोड कर लें और दिन भर में उसको कभी भी पढ़ें। चलिए दोस्तों चालू करते हैं। सबसे पहले जीके करंट की बात अपन करेंगे कि जीके करंट में क्या-क्या पूछा गया था। चलिए देखते हैं दोस्तों। अगर देखा जाए तो थोड़ा विज्ञान अगर देखा जाए तो मॉडरेट से थोड़ा ऊपर आ रहा है, थोड़ा सा कठिन, बाकी सब नॉर्मल है। और करंट में अगर देखा जाए तो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि एकदम से बिल्कुल अलग हैं, जो किसी से ही नहीं बने होंगे। मध्य प्रदेश का प्रथम पुलिस संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? प्रश्न अच्छा है दोस्तों, काफी लोगों से ये बन गया होगा जिन लोगों ने मध्य प्रदेश या एमपी को अच्छे से पढ़ रखा होगा। तो पहला प्रश्न था दोस्तों, तो कहाँ पर बना? बैतूल। बैतूल जिले के रानीपुर ग्राम में प्रदेश के पहले संग्रहालय म्यूजियम का शुभारंभ किया गया, यानी इनॉग्रेशन किया गया। आगे चलते हैं, देखते हैं मेरिडियन किस देश के अंतरिक्ष स्टेशन का अंतिम मॉड्यूल है? ये अच्छा क्वेश्चन था दोस्तों, करंट का क्वेश्चन था। तो कहाँ से है? चीन से संबंधित है। क्लियर है, याद रखिएगा, स्पेस स्टेशन से संबंधित है दोस्तों। इसको कब लॉन्च किया जा रहा है या किया गया है, यदि आप लोगों को पता हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एकमात्र भारतीय अभिनेता हैं जिन्हें एक प्रमुख विशेष पत्रिका एम्पायर के द्वारा अब तक 50 महानतम अभिनेताओं की अंतर्राष्ट्रीय सूची में शामिल किया गया है। तो कौन है दोस्तों? शाहरुख खान, है ना, शाहरुख खान। आगे देखते हैं, 1991 में आर्थिक संकट का कारण क्या था? तो भुगतान संतुलन में घाटे की वजह से यह पैदा हुआ था। किसकी वजह से? भुगतान संतुलन में घाटे की वजह से पैदा हुआ था। आयात पर बहुत ज्यादा निर्भरता और सोवियत संघ का विघटन, इंपॉर्टेंट वजह है ना, इंपॉर्टेंट फैक्ट के विघटन इसकी प्रमुख वजह थी। चलिए आगे चलते, ये भी क्वेश्चन यदि देखा जाए दोस्तों तो जो जेल प्रहरी है उसके लेवल से ऊंचा ही रहा है, तो इसको भी बहुत सारे लोगों ने गलत ही कर दिया होगा। चलिए आगे चलते हैं। महमूद गवां किस साम्राज्य में प्रधान राज्य मंत्री थे? ये अच्छा प्रश्न था दोस्तों, जिन लोगों ने अच्छे से पढ़ रखा होगा जीके को तो वो लोग जानते हैं, बहमनी साम्राज्य के। क्लियर। वह बहमनी सल्तनत में फारसी व्यापारी और प्रधानमंत्री रहे हैं। उन्हें ख्वाजा ए जहां की उपाधि दी गई थी। इसके अलावा देखा जाए तो इनकी जो मृत्यु हुई थी दोस्तों वो एक मिस्ट्री है, एक रहस्य है कि किस तरीके से हुई थी। कभी बहमनी साम्राज्य को आप पढ़ेंगे तो इनके बारे में जानेंगे, इनके बारे में काफ़ी आता है। आगे चलते हैं। बहमनी साम्राज्य वही है दोस्तों जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर है ना, उन्हीं के समय पर नीचे दक्षिण में इनकी एक तरीके से दो साम्राज्य उठ के आए थे ना, आप लोगों को याद होगा, एक तो विजयनगर आया हुआ था और एक बहमनी साम्राज्य। चलिए आगे चलते हैं। आर्कटिक वृत्त किस गोलार्ध में स्थित है? देखिए दोस्तों ये कितना सरल सा प्रश्न था कि आर्कटिक वृत्त किस गोलार्ध में स्थित है। अब दोस्तों यदि इसको किसी ने गलती किया हो तो फिर मत कहना उसका सिलेक्शन तो नहीं होगा, क्योंकि ये प्रश्न ऐसे होते हैं कि जो सभी को आएंगे दोस्तों, है ना। तो याद रखिए आर्कटिक वृत्त किस गोलार्ध में स्थित है? तो उत्तरी गोलार्ध में है। और अंटार्कटिक वृत्त पृथ्वी के दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है ना। अब एक बात और याद रखना, यदि आप लोगों को ये नहीं याद हो तो आप लोग भूल जाते हैं कि आर्कटिक वृत्त उत्तरी में है कि दक्षिणी गोलार्ध उसमें है, आप लोग कंफ्यूजन में आ जाते हैं। तो एक को याद रखना है, आर्क कैसे बनता है? आर्क इस तरीके से होता है ना, जब हम आर्क का निर्माण करेंगे तो इस तरीके से होता है। तो ये ऊपर की ओर जा रहा है तो ऊपर हो गया अपना दक्षिणी, ओ, उत्तरी गोलार्ध, तो नीचे हो गया दक्षिणी गोलार्ध, तो ऊपर हो गया आर्कटिक वृत्त। बस एक को आपने याद कर लिया तो नीचे हो गया अंटार्कटिक वृत्त। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अश्वघोष किसके दरबार में कवि थे और उन्होंने किस प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना की थी? तो बुद्ध चरित उन्होंने लिखा है दोस्तों, और किसके थे? तो कनिष्क के थे। कनिष्क दोस्तों कौन सा था? तो कनिष्क की यदि हम चर्चा कर लें दोस्तों तो कश्मीर वाला जो एक तरीके से देखा जाए जो भौगोलिक क्षेत्र था, ज्योग्राफिक स्थल था कश्मीर वाला, उस कश्मीर वाले क्षेत्र में इन्होंने अपना एक तरीके से देखा जाए तो बैरियर लगा के रखा हुआ था। बैरियर का मेरा मतलब है कि वहाँ पर ये बैठे थे और टैक्स ले रहे थे। तो एक समय पे कनिष्क का शासन इतना ज़्यादा ऊपर पहुँच गया था कि कनिष्क के दरबार में बहुत सारे कवि रहते थे और कनिष्क को भारतीय इतिहास में बहुत अच्छे से पढ़ाया जाता है। तो इनके सामने कौन थे? अश्वघोष, जिन्होंने क्या लिखी है? बुद्ध चरित। क्लियर? आगे चलते हैं। जल्लीकट्टू के बारे में कौन सा कथन गलत है? दोस्तों कथन नहीं मिल पाए हैं इसलिए इस प्रश्न को सही से नहीं बता पा रहे हैं। आप लोगों का यदि पेपर रहा हो तो आप लोग बताइएगा कि कैसा प्रश्न इसमें आया था। महामंदी का कारण कौन सा देश है? समझिए, अमेरिका। महामंदी आधुनिक विश्व इतिहास की सबसे बड़ी और सबसे लंबी आर्थिक मंदी थी। यह उन्नीस सौ उनतीस के अमेरिका शेयर बाजार में गिरावट के साथ शुरू हुई और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद उन्नीस सौ छियालीस तक समाप्त नहीं हुई। इसकी शुरुआत जो है तो वो उत्तरी अमेरिका में हुई थी। कहाँ हुई थी? उत्तरी अमेरिका में। अमेरिका तो है ही, साथ साथ में उत्तरी अमेरिका में है ना, क्योंकि दो हैं, उत्तरी और दक्षिणी। कप्तान रूप सिंह स्टेडियम में पहला क्रिकेट वनडे किसके बीच खेला गया था? कितना प्यारा प्रश्न है। पटवारी में ये वाला प्रश्न आ चुका था दोस्तों, यदि आप लोगों ने एनालिसिस देखा होगा तो ये क्वेश्चन सही कर दिए होंगे। वैसे किताबों में भी कई जगह दिया है तो इसका क्वेश्चन तो आप लोगों ने सही कर दिया होगा। भारत बनाम West Indies, Bharat versus West Indies, यह मैच कब खेला गया था? 22 जनवरी 1988 को। क्लियर है? आगे चलते हैं। भारत में वनडे इतिहास में सबसे ज्यादा छक्के जमाने वाले बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी का रिकॉर्ड किसने तोड़ा है? तो भैया रोहित शर्मा ने तोड़ा है। किसने तोड़ा है? रोहित शर्मा ने। याद रखिएगा इस वाली बात को। चलिए आगे चलते हैं। सीता साहू का जन्म कहाँ हुआ है? तो ये रीवा में हुआ है दोस्तों। ये इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि इन्होंने डबल पदक जीते थे ओलंपिक में। कितने? डबल पदक ओलंपिक में जीते थे, इसीलिए इन पर प्रश्न आया हुआ है ओलंपिक में। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि ये किस खेल से संबंधित हैं। ये आज आप लोगों के लिए प्रश्न है। एक प्रश्न और पीछे बताया था, आगे चलते हैं। किशोर कुमार को कितने फिल्म फेयर पुरस्कार मिले हैं? तो दोस्तों इनको आठ मिले हैं। कितने? आठ। किशोर कुमार जी का वास्तविक नाम है आभास कुमार गांगुली। क्लियर। इनका जन्म चार अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को ब्रिटिश भारत के खंडवा में हुआ। बेसिक तौर पर यदि देखा जाए तो गांगुली जो समाज होता है दोस्तों, ये कहाँ के हैं? एक तरीके से बंगाल के होते हैं, है ना, याद रखिएगा, अधिकतम बंगाल में ही पाए जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं।
हाल ही में आयुर्वेद दिवस का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? तो दोस्तों कौन सा किया गया था? सातवां। कौन सा? सातवां एक ये प्रश्न आया था। नेक्स्ट देखते हैं, किस अधिनियम को निपटान अधिनियम कहते हैं? तो सत्रह सौ इक्यासी संशोधन अधिनियम को निपटान अधिनियम कहते हैं। पर यार ये तो सत्रह सौ इक्यासी कहाँ का हो गया, ये तो अंग्रेजों के टाइम का हो गया। अब याद करिए आप लोग सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, तो उसी के बाद ये आया हुआ था, याद रखिएगा। क्लियर, अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, भीमबेटका किस पर्वत की तलहटी में स्थित है? तो दोस्तों कहाँ पर है? विंध्य पर्वत पर है। विंध्य पर्वत को काटकर ही भीमबेटका की जो गुफाएं हैं वो बनाई गई हैं। किससे संबंधित हैं? तो पुरापाषाण काल से संबंधित हैं, है ना। पुरापाषाण काल यानी पत्थरों के काल से तो हैं ही, उसमें भी सबसे पुराने वाले काल से हैं, पुराना, एकदम से ही पुराना। चलिए आगे चलते हैं। अर्धसंघीय शब्द का मतलब क्या है? यह एक संघीय सरकार की विशेषताओं को एकात्मक सरकार के साथ जोड़ देता है। यह एक संघीय सरकार की विशेषताओं को एकात्मक सरकार के साथ जोड़ देता है, यही होता है अर्धसंघीय। मध्य प्रदेश के राज्य चुनाव आयुक्त कौन है? एक प्रश्न दोस्तों यहाँ से जरूर आ रहा है कि मध्य प्रदेश में प्रमुखता में कौन कौन है, तो याद रखिएगा बसंत प्रताप सिंह, ये राज्य चुनाव आयुक्त हैं, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। आर एल कश्यप का निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो दोस्तों गणितज्ञ थे, है ना, गणितज्ञ। आर एल कश्यप का नवंबर 2022 में निधन हो गया और उन्हें गणित और विज्ञान का समृद्ध ज्ञान था, पर्याप्त नॉलेज। चलिए आगे चलते हैं, विज्ञान में देख लेते हैं कौन कौन से प्रश्न थे। तो वायुमंडल में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है? चलो इस बार इन्होंने क्वेश्चन को थोड़ा बदल दिया, नहीं तो हर बार नाइट्रोजन पे ही पूछ रहे थे दोस्तों, है ना। अब हो सकता है यही वाला क्वेश्चन बहुत समय तक चलता रहे इनका। तो वायुमंडल में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है? इक्यासी, इक्कीस प्रतिशत। जब वर्षा जल का पीएच मान कम होता है तो इसे अम्लीय वर्षा कहते हैं। वह कितना कम होता है? तो पाँच से यदि कम हो जाए, पीएच मान पाँच से कम हो जाए तो हो गई कौन सी? अम्लीय वर्षा। कौन सी? अम्लीय वर्षा। और ये हो हो कैसे जाती है दोस्तों? जब अम्लीय वर्षा होती है, ऊपर से गिरता है पानी, तो जो एक तरीके से देखा जाए आने का बीच का रास्ता है, वहाँ पर गैसों के रूप में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, ये सब आपस में मिल जाते हैं, H two S O four का निर्माण कर देते हैं और यही अम्लीय वर्षा है। इससे पृथ्वी को तो नुकसान होता ही है, साथ साथ पृथ्वी पर जो उत्पन्न हो रही है फसल उसको भी काफ़ी नुकसान हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं। हड्डी की कठोरता के लिए कौन सा तत्व जिम्मेदार है? तो कैल्शियम और मैग्नीशियम। क्लियर, आगे चलते हैं। गांव में जो लोग शौचालय से वंचित रह गए हैं या किसी कारणवश उनके घर में शौचालय नहीं बन पाए हैं, तो ऐसे लोगों के लिए गांव में शासन ने कौन से शौचालय का निर्माण करवाया है? देखिए साइंस का क्वेश्चन तो था ही, साथ साथ ही बहुत ही व्यवहारिक क्वेश्चन भी था, तो इसको तो नॉर्मल इंसान भी कर देगा। तो सामुदायिक शौचालय का, क्लियर है। व्यावसायिक शहद उत्पादन के लिए स्थानीय भारतीय मधुमक्खी किस्मों में से किसका उपयोग किया जाता है? तो एपिक सेरेना इंडिका, किस किस का? दो हैं याद रखिए, एपिक सेरेना इंडिका और एक है एपिस फ्लोरिया मधुमक्खी किस्मों में से इन्हीं का उपयोग किया जाता है। ये किसका नहीं है, है ना, किस्मों किस्मों में उपयोग किया जाता है। तो इन दोनों का नाम आप लोग याद रखिएगा, एपिक सेरेना इंडिका और एपिस फ्लोरिया। इससे संबंधित एक और प्रश्न इसी में आया है। चलिए पैरामीटर शब्द से जुड़ी विशेषता कौन सी है? एक ये प्रश्न था दोस्तों। स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली और मजबूत संयोजी ऊतक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व आवश्यक है? तो विटामिन सी। कौन सा? Vitamin C. लकड़ी से क्या प्राप्त नहीं होता? तो जो उसमें ऑप्शन थे उसमें से थर्माकोल लकड़ी से प्राप्त नहीं होता। एपिस फ्लोरिया क्या है? देखिए बौनी मधुमक्खी। तो दो प्रश्न आए थे दोस्तों। अगर आप इन पेपरों को देखें तो बहुत सारे पेपरों में इस प्रकार के क्वेश्चन जरूर आ रहे हैं कि एक प्रश्न उन्होंने पहले दे दिया, फिर उसी से रिलेटेड दूसरा प्रश्न भी दे दिया। संविधान में भी ऐसे काफी सारे प्रश्न देखे गए थे, है ना। पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश कैसा दिखाई देगा? तो काला। क्लियर है। पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण का मान कितना है? तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये स्क्वायर है दोस्तों, याद रखिएगा इस, इस तरीके से। आगे चलते हैं। जल जनित रोग सिस्टो, सिस्टोमोसिस किसके कारण उत्पन्न होता है? तो संक्रमित जल में परजीवी के संपर्क में आने के कारण, परजीवी कृमि के संपर्क में आने के कारण। क्लियर। कॉपर के मुख्य अयस्क का नाम क्या है? तो कैल्कोपीराइट। क्या है? कैल्कोपीराइट। अयस्क से संबंधित भी एक प्रश्न आ रहा है। पर्यावरण के जैविक घटक कौन से हैं? तो प्रकाश है, वायु है, मिट्टी है, पोषक तत्व हैं। दोस्तों यदि आप लोगों ने साइंस वाली क्लासें नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, वन रक्षक जेल प्रहरी करके उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें साइंस ही साइंस का पूरा मैटर है। बहुत सारी ऐसी क्लासें हैं जिससे आपके ये वाले जो जितने भी क्वेश्चन हैं इनमें से आप विश्वास मान के चलिए पंचानवे परसेंट क्वेश्चन आपके सही हो जाएंगे, है ना। तो जाइए उन क्लासों को देखिए यदि आप लोगों का पेपर हो तो। क्लियर। ईंधन के लिए परमाणु रिएक्टर में किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। एम किस तत्व का रासायनिक प्रतीक है? तो अमरेशियम का। किसका है दोस्तों? अमरेशियम का। इलेक्ट्रॉन और फोटोन के समान तरंग दैर्घ्य के लिए कौन सी भौतिक मात्रा समान होगी? तो संवेग समान होगा। कौन सा? संवेग समान होगा। क्लियर। hindi में देख लेते हैं दोस्तों, पर्यायवाची है, hindi में लगभग वैसा ही रहा। विलोम शब्द थे, पर्यायवाची तो था, ये अलंकार था, शुद्ध वर्तनी था, रस से संबंधित है, समास है, संधि है, वाच्य और काल है। english में वही पी क्यू आर एस से पाँच से छः क्वेश्चन है, एक्टिव पैसिव से चार पाँच है, मिस स्पेल्ड से एक है, एंटोनिम से दो है, सिनोनिम से दो है और एरर है। मैथ में लाभ हानि आया था दोस्तों, प्रतिशत आया था, आयु है, रेलगाड़ी के बारे में भी बताया लड़कों ने, सरलीकरण बताया, संख्या पद्धति था, लघुत्तम महत्तम समावर्तक के भी प्रश्न थे, मध्यिका से प्रश्न निरंतर आ रहे हैं, एस I C I से प्रश्न थे, क्षेत्रमिति से प्रश्न था, इसके अलावा समय कार्य चाल दूरी से भी प्रश्न थे। तो लगभग हर एक टॉपिक से एक दो एक दो इस तरीके के प्रश्न जो हैं वो आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की जो अपनी क्लास है वो समाप्त होती है। टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे तो इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। नमस्कार, मिलते हैं।